Hello everyone and welcome to our channel extra learning. आज के इस वीडियो में हम लोग class 6 के radiance की बुक का एक चैप्टर करेंगे। चैप्टर का नाम है lata mangeshkar the melody queen. इस चैप्टर के सारे क्वेश्चंस के answers, fill in the blanks, सब कुछ के बिल्कुल आसान आंसर्स देखेंगे और उसका हिंदी मीनिंग भी समझेंगे। सारे चैप्टर्स के आंसर के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले वार्मर को देखते हैं। Have you ever heard any song sung by Lata? क्या आपने लता जी का यानी lata mangeshkar का कोई गाना सुना है? What do you like about her voice? उनकी आवाज़ के बारे में आपको सबसे अच्छा क्या लगता है? Yes, I have heard her songs. हाँ, मैंने उनके गाने सुने हैं। Some of them are as follows. उनके कुछ गाने निम्नलिखित हैं, मतलब यहाँ पे कुछ गाने लिखे हुए हैं जो उन्होंने गाया है, जैसे ऐसा देश है मेरा, ऐ मेरे वतन के लोगों, एटसेट्रा, यानी ये सारे गाने। Her voice is so touchy which make me feel every line in songs. It is so sweet to be loved. इनकी आवाज़ बहुत टची है, मतलब एकदम दिल को छू जाती है, जिसकी वजह से मैं इनके गानों के एक एक लाइन को फील कर पाती हूँ, महसूस कर पाती हूँ। इनकी आवाज़ इतनी सुरीली, इतनी मीठी है कि किसी को भी बहुत पसंद आएगा। लाइक और कमेंट तो ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके ऐसा करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम और भी वीडियोस डालने के लिए इंस्पायर होते हैं। बी वन का question number 1, who is called स्वर सम्राज्ञी? आप लोग ये चैप्टर पढ़े होंगे तो बताइए स्वर सम्राज्ञी किसे कहा गया है? Lata mangeshkar. Question number 2, which award she gave up? कौन सा अवार्ड था जिसे उन्होंने नहीं लिया था, मना कर दिया था? Filmfare best female playback singer award in 1969। 1969 में लता जी को बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड मिला था, जिस अवार्ड को उन्होंने वापस लौटा दिया था, मना कर दिया था। अब जब आप लोग ये चैप्टर नहीं पढ़े होंगे तो आप लोग ये सोच रहे होंगे कि कोई अवार्ड किसी को मिलेगा तो कोई क्यों लौटाएगा। यही क्वेश्चन है। अगला question, question number 3, why did she give up that award? उस अवार्ड को उन्होंने क्यों लौटा दिया था, क्यों मना कर दिया था? टू प्रमोट फ्रेश टैलेंट। उन्होंने अपना अवार्ड इसलिए लौटाया था ताकि फ्रेश टैलेंट को प्रमोट किया जा सके, मतलब नए युवा वर्ग जो हैं उनको प्रोत्साहित किया जाए, उनको सम्मान मिले ताकि वो आगे बढ़ के ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा लें।
Question number B two, think and write, सोचना है और लिखना है। Answer in not more than 50 words, मतलब 50 वर्ड से ज़्यादा आंसर नहीं होना चाहिए। Question number 1, what was the earlier name of Lata? Why was it changed? Lata का पुराना नाम क्या था? उसके पुराने नाम को क्यों बदला गया था? इसका आंसर होगा the earlier name of Lata was Hriday. Lata का पुराना नाम हृदय था। It was changed after a female character Latika in her father's play. Lata के पापा ने एक नाटक लिखा था, उस नाटक में एक लेडी का नाम लतिका था, उसी के नाम पे इनका नेम रखा गया। Question number 2, Lata ji refused to accept the Filmfare award. Lata ji ने मना कर दिया था फिल्म फेयर अवार्ड लेने से। Why did she do so? उन्होंने ऐसा क्यों किया था? What light does it throw on her personality? इस घटना से उनके व्यक्तित्व के बारे में, उनके पर्सनालिटी के बारे में क्या पता चलता है, क्या संकेत मिलता है? इसका आंसर होगा Lata ji refuse to accept the Filmfare award. इसका आंसर होगा Lata ji refuse to accept the Filmfare award. Lata ji ने फिल्म फेयर अवार्ड लेने से मना कर दिया था। She do so to promote fresh talent. उन्होंने ऐसा इसलिए किया था ताकि फ्रेश टैलेंट को मौका मिल सके, ताकि न्यू जनरेशन को, ताकि न्यू जनरेशन प्रोत्साहित हो और ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ के आए। It shows that she is really a great person who admires and sacrifices for the talent of new generation. उनका अवार्ड लौटाना ये शो करता है कि वो एक ग्रेट पर्सनैलिटी थी, बहुत महान व्यक्ति थी, जो न्यू जनरेशन को यानी कि नई पीढ़ी को एडमायर करती हैं और उनके लिए सेक्रीफाइस करती हैं, त्याग करती हैं। Question number 3, Pandit Nehru could not control his tears. Pandit Nehru अपने आंसू को नहीं रोक पाते हैं। What does it suggest about Lata's art of singing? इससे लता जी के गाने की कला के बारे में क्या पता चलता है? Pandit Nehru could not control his tears. Pandit Nehru अपने आंसुओं को नहीं रोक पाते हैं। It suggest Lata ji's voice is so touchy. इससे ये पता चलता है कि लता जी की आवाज़ बहुत टची है, दिल को छू जाती है। She sings whole heartedly. वो पूरे दिल से गाना गाती हैं। Question number C1. Go through the text again and again and give the meanings of the following words. जो चैप्टर दिया गया है उसको बार-बार पढ़िए और नीचे जो वर्ड्स लिखे हुए हैं, चार वर्ड्स, इन चारों वर्ड्स के मीनिंग बताइए, मतलब बताइए कि क्या होता है। पहला वर्ड है सेक्रीफाइस। सेक्रीफाइस का मतलब होता है त्याग करना। इसको english में एक और चीज़ कह सकते हैं रिनंसिएशन। दूसरा वर्ड है पैट्रियाटिक। इसका मतलब होता है देशभक्तिपूर्ण। इसके english मीनिंग को हम लोग लिख सकते हैं Expressing devotion to one's country. Next word है नेटिव। नेटिव यानी मूल निवासी। इसको english में लिख सकते हैं इंडिजीनियस इनहेबिटेंट्स। नेक्स्ट अंतिम वर्ड है जेस्चर। जेस्चर का मतलब हाव भाव। इसको english में बोल सकते हैं साइन या इंडिकेशन या signal ऐसा।
Question number C two, find out the opposite of the following words from the text. जो चैप्टर दिया गया है उसमें से इन सारे वर्ड्स का अपोजिट वर्ड बताइए, मतलब उल्टा बताइए कि क्या होता है। पहला वर्ड है डिसऑनर। डिसऑनर का उल्टा क्या होगा? अपोजिट वर्ड बनाने के लिए कुछ वर्ड के अपोजिट तो लर्न करने होते हैं क्योंकि स्पेलिंग ही अलग होता है, तो कुछ वर्ड्स के अपोजिट डिस लगा करके बन जाते हैं या फिर I am इम लगा करके बन जाते हैं। अगर लगा हुआ है तो हटा देना है। जिससे पहला वर्ड है डिसऑनर। डिसऑनर में डिस लगा हुआ है, डिस हटा देंगे तो ऑनर इसका अपोजिट हो जाएगा। डिसऑनर का मतलब होता है बेइज्जती करना, इज्जत नहीं करना, और ऑनर का मतलब हो जाएगा इज्जत करना, सम्मान देना। नेक्स्ट है यूजुअल। यूजुअल यानी अक्सर, हमेशा जो होते रहता है, उसका अपोजिट यू एन उसमें आगे लगा देंगे अन, यानी कि अनयूजुअल। अनयूजुअल यानी कभी कभार, जो कभी कभी होता है। नेक्स्ट है प्रोटेक्शन। प्रोटेक्शन यानी कि रक्षा करना, किसी चीज़ को प्रोटेक्ट करना।
इसका अपोजिट होगा एग्रेशन यानी आक्रमण।
नेक्स्ट है मॉर्टल। मॉर्टल यानी मरणशील, जो चीज़ मर जाता है वैसा। इसका अपोजिट क्या होगा? तो I am लगा देंगे आगे, इमॉर्टल यानी कि जो मरे नहीं, कभी नहीं मरे।
Now use either and और but to complete the following sentences. नीचे जो भी सेंटेंस दिया हुआ है उसमें या तो एंड भरना है या तो बट भरना है और सेंटेंस को कंप्लीट करना है। Question first, he is a naughty boy blank good in studies. वो एक नटखट लड़का है, पढ़ने में अच्छा है। तो यहाँ पे क्या लगाएंगे? लेकिन। वो एक नटखट लड़का है लेकिन पढ़ने में अच्छा है, लेकिन यानी but. Question number 2, he is a player खाली जगह ए सिंगर। वो एक खिलाड़ी है, एक गायक है। इसमें क्या भरेंगे बीच में? एंड। एंड यानी और। वो एक खिलाड़ी है और एक सिंगर यानी गायक भी है। Question number 3, Raju shouts loudly in the playground खाली जगह speaks very slowly in the class. Raju playground में, खेल के मैदान में बहुत तेज से चिल्लाता है, खाली जगह क्लास में स्लोली बोलता है यानी धीरे धीरे बोलता है। तो यहाँ क्या लिखेंगे? लेकिन, बट। राजू खेल के मैदान में जोर से चिल्लाता है लेकिन क्लास में धीरे धीरे बोलता है। Question number E, Everybody has a hobby, what is yours? सब लोगों का कोई ना कोई हॉबी होता है, तुम्हारा क्या है? मतलब तुम्हारा क्या हॉबी है, तुम्हें खाली समय में क्या करना पसंद है। Discuss in groups your hobbies and then complete the sentences given below. अपने हॉबीज़ को क्लासरूम में डिस्कस करो, बातचीत करो और ये जो सेंटेंसेस दिए हुए हैं नीचे उनको पूरा करो। ए I M A खाली जगह, मतलब मैं हूँ, गर्ल हूँ या बॉय हूँ। यहाँ ब्रैकेट में दिया हुआ है बॉय मीन्स लड़का, गर्ल मीन्स लड़की। अगर लड़की हूँ तो गर्ल और अगर लड़का हूँ तो बॉय। तो यहाँ पे हम लिखेंगे I am a girl. B I study in class, मैं कौन से क्लास में पढ़ती हूँ, 5 या 6? 6। C I am fond of blank, मुझको खाली जगह करने का शौक है। प्ले करने का यानी कि खेलने का, सिंगिंग करने का यानी गाना गाने का, डांस करने का, रीडिंग यानी पढ़ने का, वॉचिंग टीवी यानी टीवी देखने का। तो मुझे डांसिंग का शौक है तो मैं लिखूंगी dancing. Question number D, I खाली जगह in the evening after I finish my homework. मैं शाम में जब अपना होमवर्क पूरा कर लेता हूँ तो मैं क्या करता हूँ? टेक स्लीप यानी सो जाता हूँ, टेक बाथ यानी स्नान करता हूँ, नहाता हूँ। तो आप लोग जो करते होंगे वो लिखेंगे टेक बाथ यानी कि मैं नहाती हूँ। आई खाली जगह lot of time to my hobby, मतलब मैं हॉबी को अपने समय का खाली जगह करती हूँ। गिव यानी देती हूँ, टेक यानी लेती हूँ। तो अपने समय को देती हूँ अपने हॉबी के लिए या अपने हॉबी के लिए समय को लेती हूँ, तो यहाँ देना होगा give. Question number F, I want to grow big and become a खाली जगह। मैं बड़ा होना चाहती हूँ और बड़े होकर के सिंगर या डांसर क्या बनना चाहती हूँ। तो जाहिर सी बात है जिन लोगों को डांसिंग का शौक होगा वो डांसर बनना चाहेंगे, जिन लोगों को सिंगिंग का शौक होगा वो सिंगर बनना चाहेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा है डांसर क्योंकि मैंने ऊपर लिखा था कि मुझे डांसिंग का शौक है।
Question number F, translate the following into english. यहाँ पे जो भी सेंटेंस दिया हुआ है हिंदी में उसको english में ट्रांसलेट करना है। पहला है मुझे गाना गाना अच्छा लगता है, इसको english में कैसे बोलेंगे? I am fond of singing. Fond यानी अच्छा लगता है, I am fond of singing. Question number 2 है मुझे कहानियाँ पढ़ना अच्छा लगता है, इसको english में कैसे बोलेंगे? I like reading stories. 3 number है मैं बड़े होकर क्रिकेटर बनना चाहता हूँ, इसको english में कैसे बोलेंगे? I want to become a cricketer when I grow up. Question number F two, translate the following into Hindi. यहाँ जो भी सेंटेंस दिया हुआ है उन सारे सेंटेंसेस को हिंदी में ट्रांसलेट करना है। Question first, I am fond of watching TV. इसको हिंदी में कैसे बोलेंगे? मुझे टीवी देखने का शौक है। Question 2, I want to become lata mangeshkar. इसे हिंदी में कैसे बोलेंगे? मुझे lata mangeshkar बनना है या मैं lata mangeshkar बनना चाहती हूँ, ये भी हो सकता है। Question number 3, I want to fight for my country. मैं अपने देश के लिए लड़ना चाहता हूँ। Question number 4, I am a brave boy. मैं एक बहादुर लड़का हूँ। Question number G, let's play fun with words denoting sound. कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, असल में उनका मीनिंग नहीं होता है कुछ भी, वो एक साउंड होता है, किसी भी चीज़ का आवाज़ होता है। Some interesting words sound like the noises for which they stand. कुछ वर्ड्स यहाँ नीचे दिए हुए हैं और असल में वो क्या होते हैं, नॉइज़ होते हैं, यानी कि आवाज़ होते हैं किसी न किसी चीज़ के। You use a different tone of voice when you say these words. जब आप लोग इन सारे वर्ड्स को बोलते हैं तो एक अलग टोन का इस्तेमाल करते हैं, एक अलग आवाज़ होती है। The voice became louder and more forceful. आपकी जो वॉइस होती है, आवाज़ होती है, वो ज़्यादा तेज़ हो जाती है और फोर्सफुल हो जाती है। बलपूर्वक बोलते हैं आप किस चीज़ को। कुछ उदाहरण दिए हुए हैं, कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं। जूम वेंट द कार, मतलब कार कैसे गई, जूम करके गई, आवाज़ उसकी है कार की। Bang went the door, door किस तरीके से आवाज़ किया, bang. Tip pop flippy flop, ये क्या है, ये भी एक साउंड है। Say the following and write the name of things that would make these wounds और एक्शंस। नीचे जो भी वर्ड लिखा हुआ है उसको एक एक बार बोलना है। जैसे पहला है क्लिक, तो क्लिक क्लिक किसका आवाज़ होता है, ये कैमरा में आवाज़ होता है। उसके बाद चर्प, चर्प किसका आवाज़ होता है, बर्ड्स का यानी चिड़ियों का। विस्पर, विस्पर यानी फुसफुसाना होता है और ये ह्यूमन बींग्स करते हैं, इंसान करते हैं। इन सारे वर्ड से सेंटेंस बनाना है और बताना है कि ये किसका साउंड है। तो पहला सेंटेंस होगा click went on the camera, chirp chirp went on the birds, whisper went on human beings. ओह और आह जो है इसका कोई मीनिंग नहीं होता है, ये हम लोग यूज़ कर लेते हैं। जब हम लोग कोई शॉकिंग चीज़ देखते हैं, चौंक जाते हैं, तो ओह का इस्तेमाल करते हैं, और जब हमें दर्द होता है तो हम लोग आह करते हैं। ओह का होगा ओह व्हाट अ बिग शिप, आह का होगा आह क्राइड ज्योति इन पेन।